बिहार में एनडीए की पार्टियों के बीच आखिर सीटों का बंटवारा कब होगा? चुनाव अब सर पर आने को है। हमारे साथ हैं KC Tyagi, JDU के मुख्य प्रवक्ता। त्यागी जी, आ, कोई दिक्कत है क्या? मतलब अब तो हम लोग तो समझ रहे थे कि JDU में, एनडीए में सब कुछ ठीक है, लेकिन अब तक आप लोगों ने ऐलान नहीं किया,
नहीं, हमारी तो सीटें बटी हुई हैं।
तो ऐलान क्यों नहीं हो रहा है?
2019 में हम जिन सीटों पर जीते थे, भारतीय जनता पार्टी जिन सीटों पर जीती थी, उन्हीं पर पुनः चुनाव लड़ेंगे।
जी।
तो हमारे बीच में सीटों का कोई बंटवारा नहीं है।
हम्म।
जो एनडीए में और पार्टियां शामिल हुई हैं, उनका और भारतीय जनता पार्टी के बीच में सिलसिला चल रहा है। कल या परसों में मीटिंग होने वाली है, निमट जाएगा।
हम्म।
हमारे यहाँ कोई विरोध नहीं है, ना विवाद है कोई।
अभी केवल BJP JDU की बात करें, मतलब सत्रह सीटें BJP जीती थी, सोलह JDU, तो इतनी सीटों पर लड़ेंगी दोनों पार्टियां?
मैं आपसे कह चुका, हमारे बीच में कोई विवाद नहीं है।
हम्म।
और जो सीटें हम जीते हैं उस पर हम, जो सीटें BJP जीती है उस पर वो चुनाव लड़ेंगे।
मतलब इस पर बड़ा भाई BJP रहेगी उस हिसाब से, सत्रह सीटें BJP, सोलह सीटें JDU.
BJP BJP तो बड़ा भाई है ही है, पूरे गठबंधन का बड़ा भाई है BJP, खाली JDU का नहीं।
नहीं तो BJP इस बार ज़्यादा सीटों पर, JDU से ज़्यादा सीटों पर चुनाव लड़ेगी ना?
नहीं, आप उसको उलझाना चाहते, मैं कह चुका हूँ, भारतीय जनता पार्टी अपनी जीती सीटों पर, हम अपनी जीती सीटों पर चुनाव लड़ेंगे।
हम्म। जी। आ, बाकी जो दल आए हैं, जो एनडीए के बाकी दल हैं, चिराग पासवान की पार्टी है, पशुपति पारस की पार्टी है, उपेंद्र कुशवाहा, जीतन राम मांझी, क्या उनमें कुछ दिक्कत आ रही है क्या? अगर उनमें दिक्कत आती है तो उसका असर तो आपकी और BJP का जो गठबंधन आप कह रहे हैं, लेकिन एनडीए तो समूह हर पार्टी है।
ये सब चर्चाएं अफवाहें हैं, एयर में हैं।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी का जो नेतृत्व है वो रामविलास जी की पार्टी के दोनों घटक दल, मांझी जी के और कुशवाहा जी की पार्टी से निरंतर वार्ता में है। कल परसों में उनकी बैठक होने वाली है और शीघ्र ही सारी सीटों का पूरा फॉर्मूला आपके सामने आ जाए।
नहीं, ये अफवाह नहीं है, ये बातें इसलिए शुरू हुई क्योंकि प्रधानमंत्री का कार्यक्रम था दो जगहों पर, उसमें चिराग पासवान शरीक नहीं हुए, एक जगह या दोनों जगह मेरे ख्याल से उपेंद्र कुशवाहा शरीक नहीं हुए, तो इस पर तो बात उठेगी ना।
नहीं, बेहतर हो कि ये प्रश्न आप एलजेपी और आरएलजेपी के नेताओं से पूछे तो बेहतर हो।
हम्म, हम्म। कब तक अनाउंस हो जाएगा हम माने, क्योंकि एक हफ्ते में तो अब चुनाव की तारीखों का ऐलान होगा।
परसों शायद एनडी BJP की पार्लियामेंट्री पार्टी की बैठक है और मुझे उम्मीद, हाँ, एक्शन कमेटी, और उसके बाद इसकी घोषणा होगी।
जी, सीईसी आप कह रहे हैं, सेंट्रल इलेक्शन कमेटी। जी। हम्म। उसके बाद इसकी घोषणा होगी। तो, तो KC Tyagi कह रहे हैं कि BJP और JDU के बीच सीटों का तालमेल हो चुका है, बाकी पार्टियों के बीच भी जल्दी ही तालमेल हो जाएगा और उसकी घोषणा भी जल्द ही कर दी जाएगी। नई दिल्ली से Prashant, NDTV India.